अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेक्चर के अंदर हम एक केस स्टडी पे काम करने वाले हैं जो एक कंपटीशन है which is online on Kaggle dot com. Kaggle dot com के ऊपर हम इस इस कंपटीशन को देखेंगे और उस कंपटीशन को अपने पास डाउनलोड करके उसका डेटा और उसके ऊपर हम काम करने वाले हैं। सो, जो भी स्टेप्स इसमें इन्वॉल्व होंगे वो सारे के सारे आपके सामने हाजिर हैं। ये एक डमी कंपटीशन होता है, जैसे एक कंपटीशन ये ओरिजिनली है, लेकिन ऑन the other side ये ना को आपको पे करता है ना इसके कोई एडवांटेजेस होते हैं या पर्क्स होते हैं। सो, हम ये काम क्यों कर रहे हैं और किस वजह से कर रहे हैं ये भी आपको मैं सामने आपके रखता हूँ। पहली चीज़ ये है कि हम जाते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से कोई भी कंपटीशन हमारे पास kaggle डॉट कॉम के ऊपर आता है। तो मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ, this one. तो कल के लेक्चर के अंदर अगर आपको याद हो, हमने कुछ चीज़ें देखी थी जिसमें कंपटीशंस थे और हमने कुछ सोचा था कि कंपटीशंस के ऊपर हम पार्टिसिपेट भी करेंगे एंड उन कंपटीशंस को हम अपने साथ जो है वो चीज़ों के अंदर मर्ज करके उसमें अप्लाई भी करेंगे। सो, कल हमारे पास कुछ नोटबुक्स भी लोगों ने प्रेजेंट की थी, वो भी मेरे पास यहाँ पे ओपन हुई हैं and there are many other things जो हमने कल देखी थी। सो, अगर हम kaggle डॉट कॉम पे जाएं, मैं डायरेक्टली यहाँ पे गूगल पे जाता हूँ। गूगल पे जाने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ kaggle. Kaggle का ये वाला लोगो आ जाएगा। Kaggle भी बोलते हैं इसको, kaggle भी बोलते हैं, it's up to you, आप जो भी प्रोनाउंस करना चाहें। तो ये मेरी प्रोफाइल है, आपकी प्रोफाइल भी कुछ होगी। तो लेफ्ट साइड पे अगर आप कंपटीशंस के ऊपर क्लिक करते हैं, you know already that one, तो आपके पास ये कंपटीशंस आ जाते हैं। और कुछ कंपटीशंस ऐसे हैं जो आपको पे भी करते हैं और अच्छा खासा पे करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये हुआ अगर एक सौ दस हज़ार डॉलर कोई बंदा पे कर रहा है या कंपनी पे कर रही है या इंस्टीट्यूट पे कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि वो जो कंपटीशन है वो मुश्किल भी है। ऐसे हलवा होता तो फिर हर बंदा ही एक सौ दस हज़ार डॉलर कमा लेता ना। फिर मुझे आप खुद बताएं, पीएचडी करने की हमें क्या ज़रूरत पड़ी थी? मैं तो फिर आठ साल पहले आठ साल लगा के सीख लेता, बस ये दो कमा दो दफ़ा ये कंपटीशन विन करता, लो जी दो साल बनने हो गए अपने। So it doesn't happen like that. You have to think in a way कि आपकी टीम बने, टीम बन के उसका एक प्रोटोकॉल होता है, प्रोटोकॉल के बाद आप सोचते हैं, सोचने के बाद आप ये खर्चा करते हैं। अब लोग ये कंपटीशन क्यों देते हैं? अगर ये कंपटीशन ना दें तो क्या हो, पहले हम ये सोचते हैं। पहली बात ये कि अगर ये कंपटीशन ना होते, एक सौ दस हजार डॉलर की जो प्राइस मनी है ना होती तो क्या होता, ये इस एक टास्क के लिए एक बंदा हायर करते या दो बंदे हायर करते या तीन बंदे हायर करते, ऐसे ही है इस एक टास्क के लिए। अब मुझे आप बताएं, जब एक टास्क के लिए तीन से चार बंदे हायर हो रहे हैं, चार बंदे हायर हो रहे हैं, उनकी सैलरीज मंथली जानी थी, उनको इन्हें छुट्टियां देनी पड़नी थी, उनकी इंश्योरेंस के रोले, उनके वीज़े के रोले, उनको इंपोर्ट करने के रोले, मतलब बाहर से बुलाने के रोले, काफ़ी मसले थे। अब क्या किया उन्होंने, उनको फिर तीन तीन किस्म की नोटबुक्स या तीन किस्म के आइडियाज़ मिलने थे, हो सकता वो तीन मिलके एक बनाते। उन्होंने बनाया कंपटीशन कि लो भाई ओपन कर दो इसको, kaggle पे डालो कंपटीशन के तौर पे। अब एक नोटबुक के अंदर कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, you have you can estimate के अच्छा खासा जो डेटा साइंटिस्ट का एक, मैं बोलूंगा इसका भीड़ है इसकी, वो इन इन कंपटीशंस में पार्टिसिपेट करते हैं। और अगर हम अंदाज़ा लगाएं तो ऑन एन एवरेज एक कंपटीशन के अंदर थाउजेंड प्लस तो होते ही हैं, वो होते ही हैं, ठीक है। अब एक जहां पे तीन बंदों की सैलरी निकल रही थी, यहाँ पे हजार बंदों ने पार्टिसिपेट भी किया और उनको सैलरी की भी नहीं जरूरत, मतलब उन्होंने काम करके दे दिया, जीत गए जीत गए, ना जीते तो ना सही, ठीक है। अब क्या हुआ, इनके पास एक बल्क ऑफ क्वांटिटीज के अंदर, मतलब इतनी बड़ी क्वांटिटी के अंदर सारी की सारी नोटबुक्स आ गई कि they can actually sort it up और उसकी बेस पे वो देख सकते हैं। एक और चीज, जब आप कंपटीशन में जाते हैं, यहाँ पे लीडर बोर्ड होता है। क्या लीडर बोर्ड होता है? आप अपनी फाइल सबमिट करवाते हैं जो उन्होंने टेस्ट फाइल आपको दी होती है, आप टेस्ट फाइल को सबमिशन फाइल के थ्रू सबमिट करवाते हैं, फिर ये यहाँ पे स्कोर्स आते हैं। तो जिसका हाईएस्ट स्कोर है, इसका मतलब है कि वो सबसे ज्यादा एक्यूरेट मॉडल को उसने प्रिपेयर किया है, तो वो सॉर्ट अप ऑटोमेटिकली इनके लिए सॉर्ट डाउन हो जाती है सारी की सारी चीजें असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। सो उन्होंने टॉप सेवन भी वो देख लिया, उनके लिए इनफ है। और दूसरी बात, इनकी बल्ले बल्ले शावा शावा हो जाने, लो जी इन्होंने kaggle पे कंपटीशन करवाया फलां कंपनी ने, समझ रहे हैं बात को। और फिर हो सकता है इन्हें टैक्स भी ना पे करना पड़े, अगर किसी एम्प्लॉय को रखते हैं तो there are many other administrative things they have to look into. फिर एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, डिफरेंट मल्टीपल इंस्टीट्यूट्स मिलके भी कंपटीशंस करवाते हैं, ठीक है। So that is why we are focusing on competition कि एक फ्रीलांसर या एक ऐसा बंदा जो कंपटीशंस में पार्टिसिपेट कर सकता है, ही और she knows, या पांच बंदों की टीम या दस बंदों की टीम किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकें, देन क्या होता है, they can win a lot of money. Win नहीं भी करते, उनका पोर्टफोलियो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा कि फलां कंपटीशन में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। अब यहाँ पे कंपटीशन आपके सामने आ गए। हम क्या करेंगे, पहले एक ऐसे कंपटीशन में पार्टिसिपेट करेंगे जिसकी चर्चा, जिसके बारे में हम बात बड़े दिनों से करते आए हैं, which is Titanic machine learning from disaster data set. मैं इस पर क्लिक करता हूं। क्लिक करने के बाद आप जैसे इस पर क्लिक करते हैं ना, usually you have this kind of button here. Obviously आपको kaggle डॉट कॉम पे लॉग इन होना पहले जरूरी है, ठीक है। फिर ये बटन आ जाता है सबमिट प्रेडिक्शन का, और इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके पास पूरे कंपटीशन की डिटेल है। अक्सर औकात लोगों ने वीडियोस भी डाली होती हैं, you can watch that video as well. उसकी डेडलाइंस वगैरह अक्सर की होती हैं, अक्सर की नहीं होती। You can actually submit at any time, क्योंकि इसकी कोई डेडलाइन नहीं है, क्योंकि इसकी प्राइस मनी नहीं है। So this is a kind of swag competition, ठीक है। अब स्वैग कंपटीशन क्या होता है और आम कंपटीशन क्या होते हैं, यू कैन सी दैट. अच्छा, एक होता है नॉलेज कंपटीशन कि आपने सिर्फ अपने नॉलेज को गेन करने के लिए करना है और इसकी कोई डेडलाइन नहीं है। फिर होते हैं स्वैग कंपटीशन। स्वैग में क्या होता है, आपको बेसिकली बैजेस मिल जाते हैं, कंपटीशन में आपने पार्टिसिपेट किया था उसके बैजेस मिल जाते हैं, और अगर आप टॉप पे आ रहे हैं तो स्वैग आपका बन जाता है। स्वैग वो है ना, एक स्वैग से करेंगे सबका स्वागत। स्वैग का मतलब होता है कि बड़े you know स्वैग यार स्टाइल को बोलते हैं बेसिकली, कि ये डेटा साइंटिस्ट ने यार कमाल ही कर दिया, मतलब कूल बनने के लिए आपको data scientist, cool data scientist बनने के लिए हम काम करेंगे टाइटैनिक डेटा सेट के ऊपर। ये वाला जो कंपटीशन है इसके डेटा के ऊपर, मैं नहीं कहूंगा कि एस एन एस से आप निकालें। और सोलह हजार उनासी कंपिटेटर्स हैं ऑलरेडी, पंद्रह हजार कुछ टीम्स हैं और एंट्रीज अभी तक छियासठ हजार प्लस हो चुकी हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि लीडर बोर्ड के अंदर हम में से कौन है जो टॉप पे आ सकता है। यहाँ पे अभी तक जो वन स्कोर वाले कितने ही हैं। सो इसका मतलब यह है कि अगर आपकी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी भी आती है, you can not jump into the top. क्यों? क्योंकि ये ऐसा कंपटीशन है जिसके अंदर वन वाले काफी बैठे हुए हैं। सही है। <coughs> तो यहाँ पे जीतना मकसद नहीं है, काम करना मकसद है। सो हमने क्या करना है, सबसे पहली चीज ये रूल्स पढ़ने होते हैं और इन रूल्स को पढ़ने के बाद आप डिसाइड करते हैं कि आप किस तरीके से इस पे काम करेंगे। और अगर आप अदर यूजर के साथ बात करना चाहते हैं तो इन्होंने ये डिस्कॉर्ड का एक सर्वर भी बनाया kaggle का। ठीक है, मैं इस पे क्लिक करता हूं तो आपके पास इस तरीके से kaggle कम्युनिटी ओपन हो जाती है और मैं यहाँ पे कंटिन्यू टू डिस्कॉर्ड करूंगा तो मेरा डिस्कॉर्ड का सर्वर ओपन हो जाएगा, where I can actually see कि ये किस तरीके से डिस्कॉर्ड के ऊपर चल रहा है। So you can join that server as well. मैं ज्वाइन कर लेता हूँ kaggle के सर्वर को। सो आई कैन सी कि मेरे पास kaggle का सर्वर जो है वो डिस्कॉर्ड में आ गया। बट you know better कि किस तरीके से ये काम करता है। Let me see. No, it's fine. Okay. So the computation is simple. हमने ये machine learning use करनी है to create model that predicts which passenger survived the Titanic shipwreck. मतलब सर्वाइवल का कॉलम जो है हमारे पास क्या होगा, क्या होगा, टारगेट, सर्वाइवल का कॉलम। ठीक है, और फिर हमने क्या करना है, हमने ये वीडियो को देखना है, you can check that video, but हम यहाँ पे देख सकते हैं कि सिंकिंग चैलेंज है, कब हुआ था कब नहीं हुआ था। अब आप शुरू से टाइटैनिक का डेटा सेट यूज करते आए हैं, but now you can have an idea कि on fifteenth April nineteen twelve during her maiden voyage, maiden voyage क्या होता है, मेडन ओवर का तो पता है ना आपको, ठीक है, तो वहीं से मेडन वॉयज, वॉयज होता है सफर। The widely considered unsinkable RMS Titanic sank after colliding with iceberg. ये मूवी भी आपने देखी होगी, नहीं देखी तो आपको स्टोरी का पता होगा कि टाइटैनिक जो है डूब गई ਸੀ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡੁੱਬੀ ਸੀ? ਆਈਸਬਰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਥੱਲਿਓਂ ਸਮੁੰਦਰ ਚੋਂ ਐਂ ਕਰਕੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਹ, ਬਰਫ਼ ਦੇ ਲੋਕ, ਉਹਦਾ ਸਿਰ ਵੱਜਿਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਢਾਹ ਦਿੱਤਾ ਟਾਈਟੈਨਿਕ ਨੂੰ। On the other side Titanic एक आइसबर्ग के साथ टकरा गई थी। You know we have burgers as well here. So unfortunately enough life boats तो नहीं थे, कोई सेव नहीं हो सका, तो हम सर्वाइवर रेट को प्रेडिक्ट करेंगे कि कौन कौन से पैरामीटर्स हैं and how we can actually, uh, uh, actually predict that variable. तो ये लीडर बोर्ड और बाकी सारी चीजें आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। I am not going into the details, आपके पास ये लिंक मैं आपको दे देता हूँ and then you can have an idea.
आप यहाँ पे इसको जब रीड आउट करेंगे then you can have an idea कि किस तरीके से ये काम होता है। एट द एंड आपने क्या करना है, सबमिट करवानी है अपनी फाइल यहाँ पे ड्रॉप करके, और उसकी बेस पे आपका काम चलेगा। नोटबुक भी आप यहाँ पे अपनी जो है वो बना सकते हैं। So it's totally up to you how you are going to work on this submission. ठीक है जी, यहाँ तक क्लिक हो गया। अच्छा, हमारा अब काम क्या है, डेटा यहाँ पे मौजूद है, ये डेटा सेट है, कहाँ से हमने डाउनलोड करना है, ये जेंडर सबमिशन है और टेस्ट एंड ट्रेन, ये मेरे पास टेस्ट एंड ट्रेन है और ये सबमिशन की फाइल है। We have to submit that file. ठीक है, कोड अक्सर औकात आपने अगर देखने हैं तो सबसे ज्यादा कोड जो है वो इसी के हैं, और I think she is the one who actually started this competition, but I don't have any better idea. बारह हजार छह सौ चौबीस इसके अपवोट्स हैं। हम कल वाली टेक्निक यूज कर भी लें तो हम यहाँ तक नहीं पहुंच सकते फिलहाल के लिए। ठीक है, हो सकता है साल एक के अंदर पहुंच जाए, क्योंकि अगर हम किसी को कहते हैं kaggle का अकाउंट बनाओ, लोग अकाउंट नहीं बनाते, आप वोट की करनी। ठीक है, या तो मैं भी इन्हों ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਲਾਗੇ ਸੜਕਾਂ ਬਣਾ ਦੇਣਾ, फिर आप वोट मिल जाएगा। समझ गए हो ना? पाकिस्तान में कहाँ कहाँ पे सड़कें बन रही हैं आजकल, you can understand. और बड़ी सड़कें खोद, ਐਵੇਂ ਚੰਗੀ ਭਲੀ ਬਣੀ ਸੜਕ 'ਚ ਇੱਕ ਟੋਇਆ ਪਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨੂੰ दोबारा बनाओ, तो वो काम चल रहा है। बाय the way, up vote का मतलब ये है कि आप वोट कर रहे हैं कि ये जो नोटबुक है ये कमाल थी। ठीक है, and then you can actually work on that. Okay, एक चैट uh, के अंदर एक कमेंट आया मुझे अभी कि बॉयज गॉट स्वैग, मेंस या men not men's, men got class. अब हम यही करने वाले हैं, मेन गॉट बाइनरी क्लास। ठीक है, बाइनरी क्लासिफिकेशन करने वाले हैं यहाँ पे इस डेटा की, और स्वैग कंपटीशन है हमारा, और इस पे हम काम करेंगे। बातें बहुत हो गई, अब डायरेक्टली मैं मूव करूंगा और यहां से आप यहां पे क्लिक करेंगे, ये आपके पास आ गई सबमिशन की फाइल, मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूं। ये आ गई टेस्ट की फाइल, मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूं। ये आ गई मेरे पास ट्रेन की फाइल, मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूं। ठीक है, ये तीन फाइलें मैंने डाउनलोड कर ली। आपने भी यहाँ पे क्लिक करके तीनों फाइलों को, तीनों फाइल्स को, तीनों फाइलों को डाउनलोड कर लेना। यहाँ पे आपने डाउनलोड कर ली। अब हम चलते हैं अपनी नोटबुक के अंदर। नोटबुक के ऊपर जाके इस पे काम करेंगे। काम करने के बाद हम डिसाइड करेंगे कि how we are going to submit this notebook, right जी। यहाँ तक क्लियर हो गया, कोई मसला मसाइल तो नहीं है यहाँ तक अभी तक आपको? ये आपको ए टू जी इंशाल्लाह मैं नोटबुक के ऊपर काम करना सिखा रहा हूँ ताकि आप Kaggle competitions के अंदर पार्टिसिपेट कर सकें। I know there are many people जो ये कहेंगे कि ऐसे नहीं करना पार्टिसिपेट, तो भाई आप ना करें, लेकिन सीखें ज़रूर, क्योंकि ये वो वाली चीज़ है जो आम तरीके से सीखी नहीं जाती और ना बंदा खुद से पार्टिसिपेट करता है ऐसी चीज़ों के अंदर। बंदे को ये लगता होता है कि यार मैंने क्यों पार्टिसिपेट करना, मेरा तो काम ही नहीं है ये। ठीक है, सो हम उसी एक उसको तोड़ रहे हैं, क्या उसको बोलते हैं, एक तो ना मुझे चीज़ें भूलने लग गई हैं।
पाकिस्तान जाने के बाद। खैर मैं यहाँ पे अपनी नोटबुक शेयर करता हूँ। ये जनाब मेरे, मेरा वी एस कोड आपके सामने नजर आ गया होगा, ठीक है जी। अब वी एस कोड पे हम काम करने वाले हैं। मैंने काम कहाँ पे करना है, मैंने ये प्रोजेक्ट्स के फोल्डर के अंदर करना है। सो, अगर आपको लगता है कि आप, अ, किसी और फोल्डर के अंदर करना चाहते हैं, इट्स अप टू यू। मैं प्रोजेक्ट के फोल्डर के अंदर करूंगा ये काम and I will upload everything on GitHub link जिसका मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं यहाँ पे फोल्डर बनाता हूँ, इसका नाम रखता हूँ zero two Titanic competition, Titanic Kaggle competition, ठीक है। ये मैंने बना लिया। अब मैंने क्या करना है, यहाँ पे एक फोल्डर बनाना है जिसका नाम मैं रखूंगा डेटा, ठीक है। और यहीं पे kaggle के अंदर मैंने एक नोटबुक बनानी है जिसका मैं नाम रख देता हूँ, फॉर एग्जांपल, अ, इसको मैं कहता हूँ तो Titanic underscore Kaggle dot I P Y N B, ठीक हो गया जी। तो डेटा भी यहाँ पे आ गया और टाइटैनिक भी मेरे पास यहाँ पे आ गया। And now I will copy the data जो मैंने यहाँ पे डाउनलोड किया था, और उस डेटा को यहाँ पे लाने के लिए सिंपल तरीका ये है कि जहाँ पे आपने डाउनलोड किया वहां से कॉपी पेस्ट कर दें। सो कोई इतनी, अ, साइंस नहीं है इसके अंदर। मैं ऐसे उठा के इसको डेटा के अंदर पेस्ट कर देता हूँ। तो ये मेरे पास तीन फाइलें बन गई, ये वाली और एक मेरे पास टाइटैनिक की है। और होपफुली अब आप इस इन चीज़ों को देख के परेशान नहीं हो रहे होंगे ये इतना कुछ क्या आ गया। ये हमारे छः माह का कोर्स जो हमारा चल रहा है ये उसी का पार्ट है, ठीक है। जूम वालों को मसला तो नहीं है ना इसमें? अगर तुसी परेशान हो गए ना तो बाकी तो हो ही गए फिर, समझ गए ना। बाकियों का मुझे नहीं पता, लेकिन जो लोग यहाँ पे मेरे साथ देख रहे हैं उनको पता होना चाहिए कि ये जो लेफ्ट साइड पे क्या चीज़ है, राइट जी। लेफ्ट साइड पे क्या चीज़ है and then right. Okay let's begin. मैं यहाँ पे लिखता हूँ Kaggle Competition नोटबुक, ठीक है। और मैं यहाँ पे लिखता हूँ जनाब सेकंड में ऑथर, मैं डॉक्टर लगाऊंगा साथ, ये ना पड़े डॉक्टर ना लावे बंदा, डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, ठीक है। मैं यहाँ पे अपना लिंक दूंगा, लिंक्ड लिंक्डइन, इसको मैं बाद में चेक कर लूंगा, so don't worry about that. अगर लिंक कभी ख़राब आते हैं, गिटहब का लिंक मैं यहाँ पे दे दूंगा एंड then मैं ट्विटर का लिंक दे दूंगा, और जो भी मेरी यूट्यूब वगैरह इधर उधर के लिंक हैं वो मैं यहाँ पे दे दूंगा, ठीक है। और मैं वेबसाइट का लिंक भी यहाँ पे दूंगा। So I will do that later on, लेकिन अभी के लिए मैं आपको सिर्फ बता देता हूँ कि this works in a way, और इनके हाइपर लिंक्स आप बना सकते हैं। अब आपको ये बहुत बड़े लिंक लग रहे होंगे, I can understand that, क्योंकि मैंने यहाँ पे इसको डैशेस लगानी बेहतर समझना चाहिए था मुझे बजाय इसके कि मैं इसको डिफरेंट वे में लिखता। तो मेरे पास ये ना ऑलरेडी एक टेम्पलेट मैंने बना के एक ही दफ़ा रख लिया कि जब भी किसी कंपटीशन या जब भी किसी नोटबुक को बनाना है तो मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, सारा के सारा ऑटोमेटिकली आ जाता है। I will share that with you as well, लेकिन for now you should know कि इस तरीके से हम कोई भी काम कर सकते हैं और उनको कुछ इस तरीके से हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसका टाइटल मैंने Kaggle Competition नोटबुक क्यों रखा, because I am teaching you, ठीक है। लेकिन हमारे पास नोटबुक का एक टाइटल भी होना चाहिए which I am going to write down now. हम यहाँ पे लिखेंगे अपना टाइटल जो है उसको मैं कहता हूं, इसको हम कुछ सर्वाइवल रेट कह सकते हैं, survival rate predicted, predicted by neural network in TensorFlow, ठीक है। सो मैंने ऐसा काम किया है जिसमें सारे कीवर्ड्स आ गए। अगर कोई बंदा इस नोटबुक को देखेगा तो ये वाला टाइटल उनके सामने आएगा and it will help them a lot. Reason क्या है, जब वो इस चीज को पढ़ेंगे at that point he और she will understand कि यार अच्छा ये टेंसरफ्लो में न्यूरल नेटवर्क को यूज करके इन्होंने सर्वाइवल रेट को प्रिडिक्ट किया, ठीक है, सिंपल। तो मैंने सारे कीवर्ड्स इस वजह से टाइटल में रखे, तो टाइटल आपका कंप्रीहेंसिव होना चाहिए, ये चीज अपने माइंड में रखिएगा। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहला काम हमारा क्या होता है, इंपोर्ट लाइब्रेरीज। अच्छा, मैं सबसे पहले तो मैं कोड लिखता हूँ किसी भी नोटबुक का, ये मैंने पहले भी आपको बताया कि सबसे पहले कोड लिखना चाहिए नोटबुक का, बाद में कुछ करना चाहिए। तो मैं यहाँ से टेंसरफ्लो वाला जो अपना एनवायरनमेंट है उसे सिलेक्ट करता हूँ, कोड सबसे पहले लिखता हूँ, बाद में उसे डिफाइन करता हूँ, ठीक है। साथ साथ मैं लिखता रहता हूँ हिंट्स वगैरह, आउटपुट्स वगैरह, लेकिन बाद में एंड पे डिफाइन करता हूँ। सो इंपोर्ट लाइब्रेरीज मैंने कर ली, यहाँ पे करता हूँ import pandas as P D, pandas as P D, numpy, matplotlib, seaborn, ठीक है। और इसके बाद हमने क्या करना है, फिर आगे चलना है आहिस्ता आहिस्ता, और मैं यहाँ पे import plotly dot express as P X इसको भी कर लेता हूँ। सो I know कि मेरे सिस्टम के अंदर फर्स्ट टाइम में ये थोड़ा सा ज्यादा टाइम लेते हैं to run, and then it will be easier to, uh, to run. तो यहाँ पे मैंने इसको कर लिया। सेकंड मेरा काम जो आपको सभी को पता है, मैं अब इस पे ज्यादा फोकस इस वजह से नहीं करवाऊंगा because you know already. क्या करना है जी हमने, लोड the data, ठीक है। तो डीएफ इसको हम कह देते हैं। डेटा के अंदर जो हमारा ट्रेन डेटा है हमने उसको लोड करना है, जो है जी ट्रेन सीएसवी। तो मैं डीएफ अंडरस्कोर ट्रेन इसको कह देता हूं ट्रेन सीएसवी, ठीक है। तो ये हमारा ट्रेन डेटा हो गया। इसी तरह हम टेस्ट डेटा भी निकालते हैं, डीएफ अंडरस्कोर टेस्ट। हम नाम खुद रख रहे हैं लेकिन डेटा वहां पे आ रहा है। फिर हमारे पास एक तीसरा डेटा है which is called submission dot C S V. So मैं इसको बोलूंगा डीएफ अंडरस्कोर, बल्कि इसको मैं बोलता हूं सबमिशन is equal to, इसको हम दे देते हैं डेटा के अंदर जेंडर सबमिशन सीएसवी। मैं इसको यहाँ पे लोड कर लेता हूँ। अब हम बारी बारी देखते हैं। मैं D F underscore train को पहले देखता हूँ कि क्या है ये। तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से डेटा है। हमारे पास पैसेंजर आईडी भी है। एस एन एस से जब हमने लोड किया था हमारे पास ये चीज़ नहीं थी। हमारे पास सर्वाइवर रेट जीरो वन में है, पी क्लास वन टू थ्री में है, नेम भी मौजूद हैं पैसेंजर्स के, ठीक है। हमारे पास सेक्स आ जाता है, एज, सिबलिंग स्पाउस, पार्च या पेरेंट चिल्ड्रन आ जाता है, टिकट नंबर भी हमारे पास मौजूद है, फेयर कितना पे किया था वो भी, कैबिन भी एंड एम्बार्क्ड भी, ठीक है। तो हमारे पास ये वाले कॉलम है। हम्म, यहाँ तक क्लियर हो गया ट्रेन के अंदर। फिर हम देखते हैं T F dot test, T F underscore test के अंदर क्या क्या है। मैं यहाँ पे इसको एक्सप्लोर करता हूँ and here you can see कि हमारे पास सेम वही कॉलम है, ठीक है। और एक चीज मिसिंग है इसमें, क्या मिसिंग है अगर आप गौर करें तो हमारे पास सर्वाइव्ड का जो कॉलम है वो मिस है। एक और चीज अगर गौर करें, जब हम एस एन एस से डेटा, डेटा लोड करते थे तो पैसेंजर का पी छोटा था, सर्वाइव्ड का एस छोटा था, पी क्लास का पी छोटा था। So there are many things जो आपने पहले डेटा सेट में की हैं, but we have to work on this data by the way. अब यहाँ पे हमने क्या करना है, सिर्फ सर्वाइव्ड के कॉलम को प्रेडिक्ट करके वो सबमिट करवाना है एट द एंड। बस ये हमारा टास्क है। कैसे करते हैं, क्यों करते हैं, कौन कौन सी नोटबुक्स हैं, we can use those things. Notebook भी अपलोड करनी बाय द वे, लेकिन हमारा मेन टास्क ये है कि सर्वाइव्ड के कॉलम को प्रेडिक्ट करना। अब उन्होंने ट्रेन और टेस्ट डेटा दिया है, टेस्ट डेटा ऑलरेडी उनके पास सर्वाइव्ड के कॉलम की आईडीज पड़ी हुई हैं, ऑलरेडी पड़ी हैं, ठीक है। हमने प्रेडिक्ट करनी है तो वो ऑटोमेटिकली कंपेयर करेंगे कि जो हमने प्रेडिक्ट किया है वो जो उनके पास पड़ा है वो दोनों का कंपैरिजन कितना है, उसकी बेस पे लीडर बोर्ड के ऊपर स्कोर आता है। समझ आई बात की? तो जब भी आप डी एफ अंडरस्कोर टेस्ट देखें या टेस्ट का डेटा देखें in any kind of competition, तो उसका मतलब यह है कि उनके पास ओरिजिनल वैल्यूज या लेबल्स पड़े हैं, you will predict that. At the end क्या होगा, वो आपके लीडर बोर्ड में स्कोर ऐड होता जाएगा। इसी वजह से एक कंपटीशन में आप मल्टीपल नोटबुक्स या मल्टीपल सबमिशन की फाइल भी अपलोड कर सकते हैं, दिन में दस भी कर सकते हैं, ठीक है। सो इट डजेंट मैटर कि आप कितनी अपलोड कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, you have to actually check that limit. यहां तक क्लियर होगी आपको बात? ये बात मैंने इस वजह से बार बार बताई है, you should know कि कंपटीशन होता क्या है। अब ये ना समझिएगा कि लीडर बोर्ड में किस तरीके से काम हो रहा है। हमें ये मेनली जो चीज हमें समझनी है वो ये है कि जनाबे वाला यहाँ पे जब हम इस कंपटीशन पे काम करेंगे तो सर्वाइव के कॉलम को प्रेडिक्ट करना based on all these columns, ठीक है जी, समझ आ गई यहाँ पे। चलें जी, दो डेटा सेट हमारे पास हो गए। अब डी एफ अंडरस्कोर सबमिशन को भी तो देखें ना हम, या हमने जो सबमिशन की फाइल बनाई थी इसको देखें तो आप गौर करें हमारे पास पैसेंजर्स की आईडीज हैं और उनका सर्वाइवर रेट ये हमने बताना है। तो ये जो सबमिशन की हमारे पास फाइल आई है ना, ये बेसिकली एक सैंपल होता है, समझ आई बात की? हमने सैंपल फाइल की तरह अपनी फाइल को सबमिट करवाना होता है। हमने क्या करना है, पैसेंजर आईडी ये जो हमारे पास टेस्ट डेटा की है, ये हमने यहां से लेनी है टेस्ट डेटा से, और हमने उनका सर्वाइवर रेट जो हमने प्रेडिक्ट किया है वो यहाँ पे लिख देना जीरो वन की फॉर्म में। कभी कभार उन्होंने मांगी होती है प्रोबेबिलिटी, कभी कभार उन्होंने सर्वाइव्ड का जीरो वन मांगा है, तो you have to think कि क्या मांगा है उन्होंने और किस तरीके से प्रेजेंट करना है। समझ आ गई यहां तक? तो हम जब प्रेडिक्ट कर लेंगे उस फाइल को यहां पे कॉन्कैटिनेट करके सबमिट करवा देंगे, that's it, right, okay. अब हम आगे चलते हैं, हमारा मेन काम होगा ट्रेन डेटा पे, ऐसे ही है, ट्रेनिंग के डेटा पे हमारा मेन काम होगा, then we will use test data to predict. अब ट्रेनिंग के डेटा के अंदर जब हम काम कर रहे होंगे ना, हम उसको X train, Y train, X test, Y test में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। वो क्योंकि हमारे पास अवेलेबल डेटा कौन सा है, ये वाला, विच हैव लेबल्स, ये वाला डेटा, ठीक है। अब हमारा, हम टोटल यही समझेंगे कि हमारे पास जो डेटा है वो ये है, D F dot train underscore train. हम दूसरों को इग्नोर करेंगे for few, um, lines of codes, ठीक है। जब हमारा मॉडल ट्रेन हो जाएगा then we will think कि हमारे पास टेस्ट डेटा है। सो हमने क्या करना है, इसमें एटी ट्वेंटी भी लगा सकते हैं, क्रॉस वैलिडेशन भी कर सकते हैं, we can do a lot of things सिर्फ इस डेटा में, डी एफ अंडरस्कोर ट्रेन में। सो डी एफ अंडरस्कोर ट्रेन को फर्दर हम एटी ट्वेंटी सेवेंटी थर्टी में डिवाइड कर सकते हैं। That's what I am going to do. But before that हमारा पहला काम है let's explore the data D F underscore train C S V. हम इसको जो है एक्सप्लोर करेंगे। सबसे पहले डी एफ अंडरस्कोर ट्रेन इसकी इन्फो लेते हैं। तो हमारे पास आप अगर चेक करें तो कितने कॉलम हैं जी, कितनी रोज हैं, आठ सौ इक्यानवे, और हमारे पास कॉलम कितने हैं, बारह। और नल वैल्यूज कहाँ पे हैं हमारे पास, कैबिन के अंदर एंड एम्बार्क्ड के अंदर एंड एज के अंदर, यहीं से पता चल रहा है ना, ठीक है। सो मैं यहां पे कहता हूं कि let's, uh, plot the null values. Simply यहां पे हम प्लॉट करते हैं नल वैल्यूज को, तो ये हमारे पास नजर आ गया कहां कहां पे नल वैल्यूज हैं, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूं क्योंकि मैंने काफी जूम इन किया हुआ था। यहाँ पे नल वैल्यूज हैं जी, बल्कि इसको दस पाँच की बजाय मैं इसको आठ और छः कर देता हूँ। आठ भी ज्यादा है, चार और छः नहीं, चार और चार, तो ये मेरे पास इस तरीके से आ जाएगी नल वैल्यूज, ठीक है। अब आप देख सकते हैं एम्बार्क्ड में हमारे पास नल वैल्यूज हैं और बाकियों में भी। ये साइज आप खुद से भी डिसाइड कर सकते हैं ये किस चीज़ का साइज है। ये जो नीचे इमेज आपके पास बन के आ रही है उसका साइज है, ठीक है। आपकी स्क्रीन कितनी बड़ी है आप उस हिसाब से इस साइज को रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे छः बाई आठ अगर इसको करूँ so it will be like this. अगर इसको आठ बाई आठ कर लूँगा तो स्क्वायर हो जाएगा, बारह बाई आठ करता हूँ so it will be like this. और अगर मैं फिगर साइज बताता ही नहीं हूँ then it will be like fitting to the zoom, ठीक है। तो ये ट्रिक्स होती हैं जो आपको समझ आनी चाहिए। अब मेरे पास एम्बार्क्ड में मिसिंग वैल्यूज, केबन में है और एज के अंदर है, तीन जगहों पे मिसिंग वैल्यूज हैं। मैंने प्लॉट तो कर ली, प्लॉट करने से पहले मैं ये D F dot is null वाला कमांड ना लगा लूं, sum divided by length D F underscore train करना है। देखा, ये अब आपके सामने ट्रेन ये हो गया। हमारे पास इसको सॉर्ट भी कर लेते हैं, तो हमारे पास कैबन, एज और एम्बार्क्ड तीन जगहों पे हमारे पास वैल्यूज जो हैं वो नल है, ठीक है। यहां तक क्लियर होगी बात। अब हमने क्या करना है, ये जो पॉइंट टू टू परसेंट है ना एम्बार्क्ड की, इसको हम वैसे ही इंप्यूट कर सकते हैं बाय यूजिंग मॉड। एज जो है इसको हम रैंडम फॉरेस्ट वाले के करेंगे और केबन को भी हम रैंडम फॉरेस्ट के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है, जो रिग्रेसर या हमारे पास दूसरी तीसरी चीजें थी। हम कैबन को उड़ा भी सकते हैं। So it's totally up to you कि आप इस कॉलम को रिटेन करना चाहते हैं या आप इसे रिमूव करना चाहते हैं, ठीक है। So I am not going to say anything about that, लेकिन मैं इतना ही कहूंगा कि अगर आपने इसको रिटेन करना है, बी केयरफुल विद that कि आप इसको किस तरीके से इंप्यूट करते हैं। एज को आप इटरेटिव इंप्यूटर से भी कर सकते हैं और एम्बार्क्ड को आप सीधा सीधा जो मैंने आपको तरीका बताया मॉड के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। अब ये वाले तरीकाकार सारे के सारे मैंने Machine Learning के अंदर अगर आप नीचे जाएं तो यहाँ पे इंप्यूट मिसिंग वैल्यूज के अंदर हमने ये तरीकाकार देखे थे, ठीक है, डी एल मिसिंग वैल्यूज के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे हमने एक फंक्शन डिजाइन किया था, कहाँ गया, <clears throat> थोड़ा सा जूम आउट करना पड़ेगा मुझे, not this notebook, okay, so that was 10a linear polynomial ridge lasso. Let me see. <clears throat> किसी को याद है किस नोटबुक में था? It just skip my mind. ये इनकोडिंग आ गई, ऑल मॉडल्स, यहाँ पे बेस्ट मॉडल सिलेक्शन में था आई थिंक। प्रोजेक्ट्स में बेस्ट मॉडल सिलेक्शन नहीं, हार्ट डिजीज में yes, functions, function to impute null values. ये हमने एक फंक्शन बनाया था अगर आपको याद हो, और इसके साथ हमने नल वैल्यूज को इंप्यूट किया था। ये वाला define the function to impute null values. तो हमने क्या किया था यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमने पहले कैटेगोरिकल कॉलम्स को सेपरेट किया और फिर बूलियन कॉलम्स को अगर आपने करना है कर लें, वरना न्यूमेरिक कॉलम्स को। ये तीन तरीके से हमने कॉलम्स को सेपरेट किया था अगर आपको याद हो। Then we define this function, जो यहाँ पे ये फंक्शन लिखा हुआ है सारे का सारा, ठीक है। और इसके बाद हमने क्या किया था, इन दो फंक्शन से, बल्कि एक कॉन्टिन्यूस मिसिंग वैल्यूज का था और एक हमारे पास था जो वो यहाँ पे कैटेगोरिकल वैल्यूज का था, ठीक है। तो हमने इन फंक्शंस को डिफाइन करने के बाद यहाँ पे मिसिंग वैल्यूज को चेक किया था, and then we actually implemented these two functions here by using for loop. अगर किसी के पास कोई भी मिसिंग वैल्यूज थी तो वो इंप्यूट हो गई थी, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर है, ये, ये हमने काम किया था। अब हम क्या करेंगे, इस वक्त इस फंक्शन को हम दोबारा से बनाएंगे कि हमारे कैटेगोरिकल कॉलम जो है वो सेपरेट हो जाएं, बुलियन सेपरेट अगर करने कर सकते हैं, न्यूमेरिक कॉलम हमारे सेपरेट कर देंगे। सो मैं सिंपली क्या करता हूँ, क्योंकि मेरे पास ये सिर्फ तीन चीजें हैं, ठीक है, एक कैबन है, दूसरा एज है, तीसरा एम्बार्क्ड है। एम्बार्क्ड और कैबन जो है ये दोनों हमारे पास क्या है जी, एम्बार्क्ड ये भी ऑब्जेक्ट है और कैबन जो है वो भी हमारे पास ऑब्जेक्ट है, यानी कि दो कैटेगोरिकल है, एक न्यूमेरिकल है विच इज कॉल्ड एज। तो मैं इसको थोड़ा जूम इन करता हूँ, यहाँ पे मैं इन दोनों कॉलम्स को सेपरेट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे अगर उसी नोटेशंस को फॉलो करते हुए इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे कैटेगोरिकल कॉलम्स के अंदर मैं लिख देता हूँ। इसका बेस्ट वे वाला क्या होता है, आप क्या करें, यहाँ पे डी एफ डॉट कॉलम्स लिख लें, बल्कि D F dot train, D F underscore train dot columns, sorry, ये मैंने कॉलम सेपरेट किए, ठीक है। ये सारी की सारी नोटबुक्स आपको मिल जाएंगी, don't worry about anything. So cabin और एम्बार्क्ड, इन दोनों को मैंने कॉपी किया कैटेगोरिकल में आगे, और यहाँ पे हमने एज जो है ऐसी कॉपी की ताकि स्पेलिंग मिस्टेक भी ना हो, ये न्यूमेरिक में आ गई, ठीक है। सो ये हमने यहाँ पे न्यूमेरिक और कैटेगोरिकल कॉलम सेपरेट कर लिए। अच्छा, फिर हम यहाँ से फंक्शन उठाते हैं, कॉपी करते हैं और यहाँ पे कर देते हैं ऐसे पेस्ट। अब अगर आप गौर करें हमारे पास काफ़ी लाइब्रेरीज हैं जो यहाँ पे इंपोर्ट करनी है हमने, ठीक है। और दूसरी बात, हमने एक और काम करना है, वो क्या है कि हमारा जो डेटा है वो डी एफ अंडरस्कोर ट्रेन है और यहाँ पे जो डेटा दिया गया है इट्स डी एफ, ठीक है। So we can also see that कि हम इसको किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। ये हो गया दूसरा काम फंक्शन का। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ से ये वाला मेथड कॉपी करके एट द एंड लगा देते ताकि एक ही स्निपेट के अंदर सारा काम हो जाए, बजाय इसके कि हम इधर उधर जाते रहें, ठीक है। सो हमने ये सारा के सारा काम कर लिया। अब एक और चीज जो यहाँ पे देखने वाली है वो ये है कि, अ, मिसिंग डेटा कॉल्स, ये हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया था, लेट मी सी ये कहाँ पे बनाया हमने, ये, ठीक है। सो हम इसी को इसी तरीके से मैं उठाता हूँ, कॉपी करता हूँ और यहीं पे इसे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे डी एफ डी एफ आ रहा है। अब मैं क्या करूंगा, D F is equal to D F underscore train, समझ आई बात की, डॉट कॉपी, सही हो गया। तो हमारा जो डी एफ है अब वो डी एफ ट्रेन हो गया। अगर मैं आपको दिखाऊं तो something will look like this, सही है। सो मैंने उसको डी एफ भी कह दिया, तो डी एफ ट्रेन तो है ही वो, लेकिन अभी मैंने उसका नाम थोड़ा चेंज करके उसको कॉपी कर लिया डेटा सेट को यहाँ पे। <clears throat> तो हमारे पास सारी चीजें होगी। अब हमने सिर्फ जो काम करना है, यहाँ पे लाइब्रेरीज लिखनी है जिनके थ्रू हमने इंपोर्ट किया है, और इसको मैं यहीं पे हेडिंग दे देता हूँ function to impute missing values from D F. So हम क्या करेंगे यहाँ पे, अब यहाँ पे <clears throat> हमारे पास ये सारे का सारा काम आ गया, लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करते हैं। तो सिंपली मैं सबसे ऊपर जाता हूँ, यहाँ पे जितनी लाइब्रेरीज हैं ये वाली, इन्हें मैं उठाता हूँ, कॉपी, और यहाँ पे इन्हें पेस्ट करता हूँ। And now we will see कि अगर हमारे पास कोई ऐसी चीज़ रह गई है which is going to make a issue. तो लेबल इनकोडर हमारे पास रह गया, इसको हम यहाँ पे इनकोड कर देते हैं, label encoder from sklearn pre-processing label encoder, and everything else is looking like a wow, just looking like a wow. Let's see. Okay, so ये मैंने काम कर लिया। इसके बाद हम क्या करेंगे, df dot, अ, वो is null वाली जो कमांड है, मेरी कोशिश यही होती है कि कमांड जो है ना पीछे से उठा उठा के कॉपी करी जाओ, वो ज़्यादा बेहतर है बजाय इसके कि हम दोबारा से लिखने बैठ जाएं। तो इसको मैं उठाता हूँ, कॉपी, एट द एंड मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो मैं df को करूँगा because I am working on df।
ले जनाब, सो, हमारे पास ये फंक्शन बन गया है। अब इसको रन करके देखते हैं कि इफ इट वर्क्स और नॉट। मैंने इसको सेव कर दिया है और मैं सारी की सारी चीज़ों को कमिट भी कर रहा हूँ अभी, और इसको मैं केस स्टडी के नाम से कमिट कर रहा हूँ ताकि ये पूरी की पूरी नोटबुक अभी आपके सामने गिटहब पे भी चली जाए, ताकि आप वहां से डाउनलोड करके इस पे काम कर सकें अगर आ, कुछ प्रॉब्लम मेरे पास यहाँ पे आती है। ये मैंने फंक्शन बनाया, ये इतना काम हमने क्यों किया ताकि मिसिंग वैल्यूज को एक्यूरेटली इम्प्यूट कर सकें। ठीक है, कल वाली एक नोटबुक के अंदर हमने एक एक भाई ने रोज ही रिमूव कर दी थी, एहसान भाई ने। So we were arguing a lot on that topic. तो उसी का दूसरा रुख ये है कि आप इस तरीके से इम्प्यूट कर लें। मैं इस कोड को रन करता हूं, बल्कि मैं सारे के सारे रन ऑल करूंगा because I don't know if I have worked correctly और नॉट। और यहाँ पे देखते हैं कि जी हमारे पास कितना टाइम लगता है। लें जनाब, ये सारी की सारी मिसिंग वैल्यूज इंप्यूट हो गए हैं, टुक ओनली 5.5 सेकेंड्स। ऑब्वियसली आपकी मशीन पे डिपेंड करता है कि कितनी हैवी आपके पास नोटबुक पड़ी हुई है। क्लियर हो गया जी। हमारे पास जो मीन एब्सोल्यूट एरर आई है 9.13 आई है या 9.13, आर एम एस सी 11 है, आर स्क्वायर 0.28 है। <laughs> कैबिन के अंदर 77.1 हमारे पास मिसिंग वैल्यूज थी और और इसकी जो एक्यूरेसी है इक्कीस इशारिया पचानवे के साथ इम्प्यूट हुई है। सोचने वाली बातें हैं ये। मैं ये क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि आप फंक्शन लगा के कहेंगे बस हो गया काम, नहीं, रुकें जरा, सब्र करें, वो संजय दत्त वाला नहीं। तो पॉइंट टू टू जो है ये 90% एक्यूरेसी के साथ इंप्यूट हो गया, इसका मतलब इसका रोला नहीं है कोई भी, ठीक है। एम्बार्क्ड इज फाइन, वैल्यू छोटी थी, एक्यूरेसी अच्छी आ गई। अब इसका क्या करें, इक्कीस इशारिया पचानवे एक्यूरेसी है, मतलब सौ फीसद में से बाईस फीसद एक्यूरेटली हुआ है इंप्यूट, इसको हम रिमूव कर सकते हैं, आई साइट कर सकते हैं, ठीक है। अब हमने क्या करना है, हमने एक ऐसा फंक्शन डिजाइन करेंगे एट the end कि हम एक डेटा के अंदर मिसिंग वैल्यूज जो कैबन वाली हैं, मतलब कैबन वाला कॉलम इंप्यूटेड, उसे रख के ट्रेन करेंगे मॉडल को, और एक जगह पे कैबन वाला इंप्यूटेड, कैबन वाला कॉलम ड्रॉप करके, तो हम फर्क देखेंगे। अगर कोई फर्क आया it's fine, we will keep it. अगर कोई डिटोरिएट होती हुई इसकी एक्यूरेसी तो हम इसको निकाल देंगे, ठीक है। This is how we can work. और अगर इसको चेक करें, उन्नीस फीसद वैल्यू मीन एब्सोल्यूट एरर क्या है, नाइन पॉइंट वन थ्री। इसका मतलब पता है क्या है कि जो ओरिजिनल वैल्यूज थी उनसे प्रिडिक्टेड का फर्क नाइन एब्सोल्यूट पॉइंट्स का है। एब्सोल्यूट का पता क्या है कि नाइन सालों का, नौ सालों का ऑन एन एवरेज।
समझ आ रही बात की? एब्सोल्यूट होती है, बिल्कुल एब्सोल्यूट वैल्यू। फिर रूट मीन स्क्वायर्ड एरर क्या होगी, वो 11.49 है, विच शोज कि आपके पास एरर है। आर स्क्वायर स्कोर क्या बताता है कि दोनों की डिपेंडेंस कितनी है, ठीक है, ओरिजिनल की और दूसरे की। अब इस पे हम बाद में बात करेंगे क्योंकि एज का कॉलम मीन के साथ प्रेडिक्ट करने से बेहतर है कि हम ऐसे कर लें, ठीक है। पहली चीज तो ये, क्योंकि मीन ने तो बिल्कुल ही बायसनेस ले आनी थी, ये कम से कम फिर भी रैंडम है। मिसिंग वैल्यूज इंप्यूट हो गई, अब इस पे मैं ज्यादा बहस नहीं करने वाला। और यहाँ पे प्लॉट मिसिंग वैल्यूज, हम मिसिंग वैल्यूज को प्लॉट करते हैं अगेन उसी तरीके से, और you will see a black column, black square, कि इसके अंदर कोई भी मिसिंग वैल्यूज नहीं है। So missing values are removed. यहाँ पे मैं एक कमेंट दे देता हूँ, missing values have been imputed और removed from the data set. अब एक चीज आपने देखनी है कि हम सिर्फ ट्रेन डेटा सेट को देख रहे हैं, टेस्ट डेटा सेट को चेक करें, डी एफ अंडरस्कोर टेस्ट, कि उसमें तो नहीं missing values, is null dot sum. हाँ जी बताएं क्या हाल है। <coughs> 86 हैं जी एज के अंदर और कैबन के अंदर 327 हैं। समझ आ रही बात की? तो हमने क्या करना है, जब प्रेडिक्शन लेनी है ना, तो हमने या तो रोबस्ट एल्गोरिथम स्टार्ट करना है, यूज करना है जो मिसिंग वैल्यूज को मद्देनजर ना रखे, या हम इनको इंप्यूट करेंगे, ठीक है। ये मैंने पॉइंट यहीं पे इस वजह से क्लियर किया, हम लोग सिर्फ ट्रेन के ऊपर चल रहे हैं अभी फिलहाल, इसको मैं दोबारा लेके आऊंगा इस पॉइंट को, but for now you should keep in mind कि अगर इसको प्रेडिक्ट करते हुए आपके पास एरर आए ना, तो ये वाली एरर है कि मिसिंग वैल्यूज एग्जिस्ट कर रही हैं, सही है। दूसरी एरर क्या होगी, अब मैं आपको बताता हूं। हमने अब करना है डेटा को इनकोड, फीचर्स को इनकोड करना है। पहले तो मैं क्या करूंगा, डीएफ को एक्स वाई में स्प्लिट करूंगा। So split the data into X and Y, ठीक है। डीएफ ड्रॉप सर्वाइव्ड कर देंगे और वाई में हमारा आ गया सर्वाइव्ड, ठीक है, हमने कर दिया। अब हमने क्या करना है, encode the data, label encoder use करके हम इनकोड कर देंगे डेटा को, ठीक है। और <clears throat> एक्स के अंदर जितने भी कॉलम है जो कैटेगरी या किसी और तरीके से है उनको हमने इनकोड कर दिया। अच्छा, फिर हम train and split, test split के अंदर हम डेटा को कन्वर्ट करेंगे, एक्स ट्रेन वाई ट्रेन, क्योंकि हमारा मेन डेटा यही रहेगा, हमने इसमें एक्यूरेसी चेक करके फिर आगे चलना है, right. And then we will see कि हमने कौन सा मॉडल रन करना है। For now I will just say कि मैं इसको रन करता हूँ, एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन। आपको सिर्फ एक दफा एक्स अंडरस्कोर ट्रेन दिखा दूं, ये है जी एक्स ट्रेन, सारा कुछ इनकोडेड है। कीप इन माइंड हमने इनकोडेड इंफॉर्मेशन अभी स्टोर नहीं की अपने पास, समझ आई बात की? अब अगर हम नहीं करते इनकोडेड इंफॉर्मेशन स्टोर तो क्या मसला होगा बोला? टेस्ट डेटा का डेटा हमारे पास कैसा है, तो जब हम टेस्ट को प्रिडिक्ट करने बैठेंगे ना, उसने मांगनी है ये वाली वैल्यूज वन टू थ्री, और हमारे पास होनी है डिफरेंट किस्म के नेम्स या सम अदर थिंग्स, ठीक है। <clears throat> अब मुझे बताएं कि क्या नेम पे डिपेंड करता है किस बंदे को रख रहे हैं किस बंदे को निकाल रहे हैं? मतलब एक बंदे का नाम भोला है, जरूरी तो नहीं वो भोला होवे। यार मैं मिसाल देता हूं कि एक बंदे का नाम भोला है, हो सकता है वो सबसे शरारती हो। कबूतर वाली बात सुनी होगी आपने, मतलब उसको कबूतर कबूतरबाजी का शौक हो। भोले वाला ड्रामा नहीं देखा, मैं और मेरे साथ भी मैं हूँ, ठीक है, वो सबसे शरारती है वो बंदा। तो मीन्स टू से कि अगर किसी का नाम कैथरीन है, मत, मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि उस बंदी को जो है इन्होंने बचा लेना। मैं इसकी मिसाल बहुत अच्छी देता हूँ आपको ना, मजा भी आएगा मिसाल सुन के। एक बस जा रही होती है, ये मेरे से पहले जो पढ़े हुए उन्होंने शायद सुनी हो। एक बस जा रही होती है और रास्ते में डाकू पड़ जाते हैं बस को, ठीक है। बस में डाकू आ जाते हैं, सभी कहते हैं अपना सामान निकालो और झोलियों में रख लो, हम उसको ना पिक कर लेंगे। पीछे जाते जाते हर किसी का नाम पूछते हैं, नाम पूछते हैं, तो ना एक औरत से नाम पूछते हैं तो वो कहते हैं कि आपका नाम क्या है, उसको डाकू कहते हैं आपका नाम क्या है, कहती कोसर। तो डाकू कहता है ओ हो ये तो मेरी बहन का नाम है, तो मैं आपसे कोई चीज नहीं ले रहा, तो आप ये सामान अपना वापस रख लें। अच्छा, उसने तो कर लिया। आगे कोई पागल इंसान बैठा होता है, मैं अब यहाँ पे मिसाल किसी के नाम की नहीं दूंगा, तो उसको पूछते हैं, हाँ, सामान वगैरह ले लेता है डाकू, कहता है कि हाँ भी तेरा नाम क्या है, वो होता बंदा है, कहता नाम तो मेरा भोला है लेकिन प्यार से मुझे कोसर कोसर कहते हैं। मतलब ये है कि उसने सोचा कि शायद ये कोसर वाले नाम से सारा सीन चल पड़ा है, इसकी वजह से काम सही हो जाए। अब इसी मिसाल को फिट करते हैं इस डेटा सेट पे। ये रहा आपका डेटा सेट। जरूरी नहीं है कि जिसका नाम छह सौ सैंतीस नंबर पे आया इनकोडिंग करने के बाद वो सारे के सारे बच रहे हैं, यानी कि कोसर नाम की बंदी जो है यहाँ पे बच नहीं सकती टाइटैनिक में। I am just giving an example, ठीक है। नाम डजेंट मैटर। इसका मतलब है Machine Learning के मॉडल को अगर सारे कोसर कह देंगे या सारे छह सौ सैंतीस आ जाएंगे, that doesn't make any sense, ठीक है। So name is not any important thing for machine learning training model. क्यों नहीं इंपॉर्टेंट, अब दूसरी चीज बताता हूं। क्योंकि हमारे पास उनकी आईडी भी है and IDs are always unique, सही है। तो हम क्या करेंगे, यहां से सर्वाइव्ड के साथ साथ हम एक और कॉलम को ड्रॉप करेंगे which is क्या है जी, नेम, ठीक है। अब इसको मैंने ड्रॉप किया है, यहां पे आ गई है एरर। इसको कैसे रिजॉल्व करना है कोई बता सकता है? ऐसे अब देखते हैं नेम वाला निकल गया कॉलम। अब मुझे बताएं और किस कॉलम की सेंस नहीं बनती? पैसेंजर आईडी की बनती है, ऑब्वियसली बनती है, ठीक है। तो ट्रेनिंग के अंदर पैसेंजर आईडी भी हमने ले ली। अब मुझे बताएं कि क्या पैसेंजर आईडी पे डिपेंड करती है कोई चीज? नहीं ना करती, क्योंकि सभी की यूनिक है वो। सो मैं क्या कहूंगा <clears throat> कि अगर आप चाहें तो पैसेंजर आईडी को भी निकाल सकते हैं यहां से, बट we will see कि इसका क्या इंपैक्ट होता है। अब ये जो हम काम कर रहे हैं इसको बोलते हैं feature selection based on our assumptions. जो नॉलेज है हमारे पास उसकी बेस पे हम ये काम करते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे क्लियर हो गया आपको जी? ओके, हमारे पास कोडिंग भी होगी, इनकोडिंग भी होगी, and our data is ready. Now we will create a neural network. Create a neural network for binary classification. हमने टेंसरफ्लो को यूज करके, use TensorFlow to create a neural network, हम न्यूरल नेटवर्क को डिजाइन करने वाले हैं। सो ऑब्वियसली जब आप टेंसरफ्लो को इंस्टॉल करेंगे आपके सामने टेंसरफ्लो आ जाएगा। टेंसरफ्लो को आपने इंपोर्ट किया, मैं इसको अब थोड़ा से कोड को बड़ा कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, आपको जो टेंसरफ्लो की लेक्चर्स मैंने पिछले दिए हैं उसी में से एक नोटबुक से हम कोड लेंगे ताकि आपको समझ आए कि हम कहाँ पे घूम रहे हैं। Deep Learning की नोटबुक्स में एमएलपी के ऊपर बात, बात करते हैं और ये सारे का सारा हमारे पास एमएलपी का मॉडल है। अर्ली स्टॉपिंग भी इस पे लगाएंगे और बाकी चीजें भी लगाएंगे, but for now first thing first <clears throat> हम यहाँ पे मॉडल बिल्ड करके इसके ऊपर काम करने वाले हैं, ठीक है। मैं यहाँ से इंपोर्ट, <coughs> सॉरी फॉर that, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, ठीक है। मॉडल इज इक्वल टू, हमने सिक्वेंशियल मॉडल बनाया, एक्टिवेशन फंक्शन रेलू रख दिया, ठीक है, और एक्स ट्रेन की जो शेप है वो यहाँ पे हमने दे दी, इनपुट लेयर आ गई हमारे पास। फिर हमारे पास डेंस लेयर आ गई जिसमें रेलू रखा है दोबारा से, ठीक है। एंड then क्योंकि हम रिग्रेशन ले रहे थे उस मॉडल के अंदर तो हमारा एक्टिवेशन फंक्शन यहाँ पे कोई नहीं था, लेकिन हम अब बाइनरी क्लासिफिकेशन कर रहे हैं तो एक्टिवेशन फंक्शन कौन सा होना चाहिए, सोच लें एक दफा, क्योंकि ये काम आपको आना चाहिए। सिग्मॉइड बाइनरी क्लासिफिकेशन के लिए, ठीक है। हमने क्या करना है, <clears throat> sigmoid हमने फंक्शन ले लिया, ऑप्टिमाइजर हमने यूज करना है और लॉस फंक्शन अब हमने यूज करना है। हम ऑप्टिमाइजर एडम यूज करेंगे, लॉस बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी कर सकते हैं और मैट्रिक हम एक्यूरेसी यूज करेंगे। रीजन क्या है आपको पता होना चाहिए कि जब हम किसी भी जगह पे, अ, यहाँ पे आपको मैंने एग्जांपल दी थी, जब हम किसी भी एक जगह के ऊपर कोई भी क्लासिफिकेशन का टास्क करते हैं, that time we use different matrix, और उसका ऑप्टिमाइजर सेम हो सकता है but loss and matrix different होते हैं, ठीक है। और इसके बाद हमारे पास जो अगली चीज है मॉडल डॉट ट्रेनिंग, जो हम जिसे कहते हैं ट्रेन द मॉडल, हम यहाँ पे ईपॉक्स बताते हैं, बैच साइज बताते हैं, वर्बोस हमने वन रख दिया, तो X train Y train epochs हमने हंड्रेड कर देते हैं अगर, या मैं इसको टेन बल्कि हंड्रेड ही रखता हूँ, डेटा सेट कोई बहुत बड़ा नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे हम <clears throat> एवेल्युएट कर लेते हैं मॉडल को, प्रेडिक्शन बाद की बात। सो, ये हमारे पास कुछ चीजें हैं जो हमने बिल्ड किया मॉडल। मैं आपको दोबारा से इस मॉडल को समझा देता हूँ। हमारी जो पहली लेयर है इनपुट लेयर, उसके अंदर जितने न्यूरॉन हैं, ये कितने न्यूरॉन होने चाहिए, जितने आपके फीचर्स हैं उतने न्यूरॉन्स पहली लेयर में होने चाहिए। ये इसका पूरा लेक्चर भी मैंने आपको दिया हुआ है, if you don't know please go back and see के how many neurons should be in each layer, ठीक है। वो लेक्चर है, उसके ऊपर आप जाके आपको पता चल जाएगा कि कितने न्यूरॉन्स होने चाहिए। और ऊपर से नीचे को न्यूरॉन्स कम क्यों होते हैं, उसकी भी रीजन ये है कि हमने बड़ी इनपुट से छोटी की तरफ आना होता है, वन या टू इनपुट्स की तरफ, ठीक है। ओके, जब हम बाइनरी क्लासिफिकेशन की बात करें, हम एक न्यूरॉन इस वजह से यूज कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि या तो यस है या तो नो है, ठीक है। वो आजकल एक शायर बड़ा मशहूर हुआ है, ए बी सी माहिया, सुना हुआ है ये वाले शेर? नहीं सुना हुआ तो सुनिएगा, सिर्फ आपने यूट्यूब पे लिखना है ए बी सी माहिया, ਅਸੀ data science पढ़ते हैं ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਮਾਹੀਆ, ए बी सी माहिया। सो यहाँ पे हम वन को यूज कर रहे हैं, एक्टिवेशन फंक्शन सिग्मॉइड है, यस या नो में आ जाएगी आंसर, मतलब प्रोबेबिलिटी या यस है या नो है, बाइनरी क्लासिफिकेशन जीरो या वन, तो इस वजह से एक है। अगर मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन होगा, जितनी क्लासेस होंगी उतने न्यूरॉन्स यहाँ पे होंगे, मतलब दस क्लासेस है तो दस न्यूरॉन्स होंगे, हर किसी की प्रोबेबिलिटी डिफरेंट होगी। So that's what we are going to do. यहाँ पे इसको मैं रन करता हूँ and hopefully it will work very well. Let's run this, boom. अक्सर औकात ऐसा भी होता है पैड़ी भी लग जाती है, सो data science के अंदर पैड़ी ना लगे किसी को तो फिर मजा भी नहीं आता। तो यार भाई आउटपुट क्यों नहीं शो करवा रहा? अच्छा स्टार्ट कर रहा था। मुझे बड़ा मजा आता है ये इपॉक्स चलते देख के, ये गारंटी होती है कि यार काम सही जा रहे हैं, बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं आप।
समझ आ रही है ना बातों की जो मैं कर रहा हूँ? मैं इधर उधर की बातें नहीं कर रहा, मैंने आपको न्यूरल नेटवर्क समझाना है, फिर आपने इस नोटबुक को फाइनल करके सबमिशन फाइल बनानी है, ठीक है। सो मैंने ओरिजिनल जो डेटा है वहां से ये टास्क लिया है and I am going to show you that. अब यहाँ पे चेक करें, हमारे पास जो काम आया जनाब, लॉस 15 से स्टार्ट हुआ, एक्यूरेसी 0.50 या 50% से स्टार्ट हुई। एक्यूरेसी 0.50 से स्टार्ट होके एट द एंड हमारे पास कितनी आई एक्यूरेसी जनाब, अगर आप गौर करें 0.67, 67%। और अगर हम गौर करें यहाँ पे लॉस हमारा फंक्शन जो था वो था 15 से स्टार्ट होके हमारा लॉस जो है वो डाउन टू, अ, 1.21 आ गया, ठीक है। और अगर आप चेक करें बीच बीच में ये बिल्कुल नी-, अंदर मतलब ऐसे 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 जंप ही कर रहा था। अब आपको नहीं समझ आ रही कि डेटा क्या लिखा हुआ है, इसी वजह से एमएलपी के लेक्चर के अंदर मैंने आपको एक चीज समझाई थी विच इज दिस वन, कि आपने हिस्ट्री के अंदर अपना मॉडल सेव करना है और वैलिडेशन डेटा भी आपने निकालना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, मैं इसी कमांड को उठाता हूं, बल्कि यहां से कॉपी किया मैंने इसे। अब मैं इसी के अंदर चेंजिंग कर सकता हूं, but I will add into another one, <coughs> sorry, okay. So हम हिस्ट्री के अंदर सेव कर रहे हैं और वैलिडेशन डेटा हमने रख लिया। वैलिडेशन डेटा मैंने बड़ी डिटेल में आपको बताया था, तो X test and Y test को हम वैलिडेशन डेटा भी बोल सकते हैं या इसके थ्रू हम वैलिडेट भी कर सकते हैं साथ ही। तो यहाँ पे चेक करते हैं जी हमारे पास ये क्या कहते हैं। और अगर 100 ईपॉक्स पहले चले हैं ना, ये 200वां ईपॉक्स है। आपको मैंने समझाई थी ना बात, जब एक न्यूरल नेटवर्क ट्रेन हो रहा होता है पहले 100 चले हैं ना, तो अगर आप दोबारा से कोई कोड रन कर रहे हैं that will start from 101। हाँ जी, कुछ समझ आई क्या हुआ है? नहीं समझ आई? चलें आपको एक चीज मैं पहले बता देता हूँ, फिर इस पे हम बात करते हैं। मैं इससे ऊपर वाले सारे के सारे दोबारा रन करता हूँ और यहाँ पे इतनी चीज को मैं कमेंट आउट करता हूँ, बल्कि इसको मैं कैंसिल करके ना अगले सेल में ले जाता हूँ, इसको भी रन करता हूँ और यहाँ पे ये वाला मैंने कमेंट आउट कर दिया। अब हमारे जो ईपॉक्स हैं वो 0 से स्टार्ट होंगे और 100 तक जाएंगे, ठीक है, और वो प्लॉट भी होके आएंगे।
तो आप अगर चेक करें हमारे पास लॉस और एक्यूरेसी का क्या सीन बन रहा है, कोई समझ नहीं आ रही, ठीक है। And this could be due to the wrong function use, कि हम यहाँ पे जो फंक्शन <clears throat> यूज कर रहे हैं वो हमारे पास गलत भी हो सकता है। सो ट्रेन एंड वैलिडेशन का हमारे पास लॉस आया यहाँ पे प्रिंट होके, which couldn't be the true one, which shouldn't be the true one. अच्छा, मैं क्या करता हूँ, दोबारा से यहाँ पे पहले हिस्ट्री को देखते हैं और यहाँ पे हम प्लॉट करते हैं ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन लॉस को, because that's <clears throat> that one was different. तो हिस्ट्री डॉट हिस्ट्री में से हॉस्ट लॉस आ गया एंड यहाँ पे इसको मैं दोबारा रन करता हूँ, बल्कि इसको स्टॉप करके रन ऑल करता हूँ। और आपने बताना है कि गलती कहाँ पे हो रही है, because actually you can see that. और ये बहुत नॉर्मल गलती है जो सबके साथ होती है। कोई बता सकता है कोड को देख के? एग्जैक्टली, यूट्यूब वालों ने पहले बता दिया है, जूम वालों नींदा पूरियां कर लो तुसी। ये लॉस फंक्शन क्या हुआ है यहाँ पे, इसकी वजह से क्या मसला आ रहा है हमारे पास, डिफरेंट तरीके से चीजें कैलकुलेट हो रही हैं and it's making it random, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, यहां से कंपाइल मॉडल का जो हमारा फंक्शन था इसको कॉपी करता हूं, यहां पे पेस्ट करता हूं, and now we will rerun all the notebooks, all the notebook. और मुझे नहीं पता अब क्या होने वाला है, बट यूजुअली इट हैपन्स। <clears throat> और अगर आपका फ्लैट ग्राफ आए ना तो ये गलती ਤੁਹਾਡੇ को ही हुई है। अब चेक करें आपका ग्राफ यहाँ पे सेंस बना रहा है या नहीं बना रहा। मैं बल्कि यहाँ पे ये जो मैं फिगर साइज यहाँ पे दिया हुआ है, सब plots figure size loss and validation, ये बारह आठ की बजाय दस आठ कर लेते हैं इसे, बल्कि ठीक है। ये प्लॉट हमारे पास आया है। अगर आप चेक करें यहां से हमारा लॉस जो ट्रेनिंग लॉस है और ये वैलिडेशन लॉस है, ये दोनों नीचे को गए हैं, ठीक है। हमने सिर्फ लॉस को यहाँ पे फिलहाल <coughs> प्रिंट किया।
अगर आप चेक करें तो ट्रेनिंग और वैलिडेशन दोनों लॉस ऐसे लॉस हैं, एक ट्रेनिंग डेटा पे है यानी कि जो ओवरफिटिंग के होने के चांसेस हो सकते हैं। वैलिडेशन लॉस ऐसा होता है जो आपके अननोन डेटा के ऊपर आप चेक कर रहे होते हैं, ठीक है। एक ट्रेनिंग के दौरान होता है और दूसरा आपका टेस्टिंग के दौरान भी हो सकता है। अच्छा, अब ये कर्व्स क्या कहते हैं इनके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, but for now I can say कि यहाँ पे जहाँ पे एल्बो आती है ना, जहाँ पे पहली रिडक्शन होती है और उसके बाद जो चीज चेंजेस यहाँ पे आ रही हैं, इसको हम कॉल बैक फंक्शन के साथ पहले रोकते हैं ताकि हमारे पास जो कॉल बैक फंक्शन हमने यूज किया था अर्ली स्टॉपिंग के लिए, we can use the same call back function as well here, और हम इसको टाइम से पहले रोकने की कोशिश करते हैं ताकि हमारे पास ज़्यादा मेस ना क्रिएट हो, ठीक है। सो मैं यहाँ पे सेम वही फंक्शन वहीं से उठा रहा हूँ ताकि आपके सामने पेशेंस भी मैंने बता दिया और कॉल बैक अर्ली स्टॉपिंग ये हम यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पे इसे पेस्ट करते हैं एंड वर्बोस इसकी वन कर देते हैं क्योंकि मुझे अच्छा लगता है उन चीज़ों को देखना। एंड यहाँ पे हमने किया training and testing loss and accuracy at each epoch. तो ये है जनाब हमारा ट्रेनिंग लॉस, इसको हम कह देते हैं वैलिडेशन लॉस, वैलिडेशन लॉस। ये तो हो गया हमारा एक प्लॉट, फिर ये training accuracy and validation accuracy आ गई। हम्म, ये आपके सामने ईपॉक्स चल रहे होंगे जनाब। And now you can see कि हमारे ईपॉक्स साथ भी चल जाएं तो हमारे पास पेशेंस के हिसाब से यहाँ पे काम ठीक हो रहा है, क्योंकि मैंने पेशेंस जो रखा है वो पाँच का रखा हुआ है। अगर मैं इस पेशेंस को पंद्रह कर दूं, मैं सारी नोटबुक को दोबारा से रन करता हूं क्योंकि डेटा सेट छोटा है। पहली बात माइंड में रखिएगा डेटा सेट छोटा है हमारा। मैं न्यूरल नेटवर्क की प्रैक्टिस आपको साथ साथ करवा रहा हूँ, डेटा सेट हमारा छोटा है, so that could be one of the reasons. लेकिन मैंने ये सभी को रन किया, now you can see कि हमारे पास पंद्रह ईपॉक्स के जो पेशेंस के साथ अर्ली स्टॉपिंग जो हमारे पास हुई है, we can have a look कि हमारे पास training accuracy and validation accuracy बड़ी रैंडम आ रही है, बहुत ही रैंडम आ रही है, ठीक है। और यहाँ पे जो ट्रेनिंग लॉस है एंड वैलिडेशन लॉस है, this is coming in this way, ठीक है। अब ये वाली कर्व क्या कहती है और ये वाली कर्व कहती है, we will talk about this later. लेकिन जो मेन चीज है वो आपको मैं बता देता हूँ कि जो हमारे पास वैलिडेशन एक्यूरेसी है वो पॉइंट फोर एट है और हमारे पास जो ट्रेनिंग एक्यूरेसी है पॉइंट फाइव सेवन, यानी कि जो हमारी ओरिजिनल ट्रेनिंग के दौरान एक्यूरेसी हम देख रहे थे बार बार क्विजेज लेके, उसकी एक्यूरेसी कितनी आई पॉइंट फाइव सेवन, यानी कि फिफ्टी सेवन परसेंट। वैलिडेशन पे पॉइंट फोर एट आई। अब इसकी रीजंस के बारे में डिस्कस करते हैं और न्यूरल नेटवर्क को आप और भी डिफाइन कर सकते हैं, उसको और भी डीप लेके जा सकते हैं और इसको आप और भी अच्छे तरीके से बना सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे चौंसठ की बजाय इसको मैं एक सौ अट्ठाईस कर दूं, इसको मैं कर दूं बल्कि 128 के बाद एक और हिडन लेयर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, इसको थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स करने के लिए। यहाँ पे hidden layer one, hidden layer two, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ चौंसठ, ठीक है, बत्तीस और फिर एक, बल्कि एक हिडन लेयर मैं और ले आता हूँ, कॉपी। ये मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन इस तरीके से बनता है, इसको मैं सोलह कर देता हूँ, and then we will see कि इसमें कोई चेंज आई है कि नहीं आई। एक और हिडन लेयर डालता हूँ विच इज फोर एट या फोर कर देते हैं, बल्कि एट न्यूरॉन्स कर देते हैं। अब मैं सारी नोटबुक को दोबारा रन करता हूँ and then we will see कि क्या चेंज आती है, and it will take more time. आप देख रहे होंगे ईपॉक्स अब सही तरीके से नहीं, जैसे पहले स्पीड के साथ चल रहे थे, अब थोड़ा सा ज्यादा टाइम ले रहे हैं because now we are having different kind of neuron there. अब आप चेक करें आपके सामने क्या हो रहा है, लॉस जो है वो भी फ्लक्चुएट करने लग गया। सो, हमारे पास डेटा कितना है, छोटा सा डेटा है, हम काम कर रहे हैं बड़े बड़े। समझ आई बात की? चले इसकी एक और देसी मिसाल ले लें। एक बंदा रात को ना ड्यूटी से वापस जा रहा था, रास्ते में उसे मिला अलादीन का चिराग जैसे होता है ना, उन्हें चिराग ਰਗੜਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਇੰਨਾ ਕੁ ਜਿੰਨ ਨਿਕਲ ਆਇਆ। ਜਿੰਨ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ, ਜਿੰਨ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਜੋ ਹੁਕਮ ਮੇਰੇ ਆਕਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਇੰਜ ਕਰ ਪੰਜ ਕਨਾਲ ਦੀ ਕੋਠੀ ਬਣਾ ਦੇ, ਵੱਡੀ ਪਜਾਰੋ ਬਾਹਰ ਖੜੀ ਕਰ ਦੇ ਤੇ ਪਰਾਡੋ ਖੜੀ ਕਰ ਦੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਕਰ ਟ੍ਰੇਨ ਲੈ ਦੇ। ਜਿੰਨ ਕਹਿੰਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਆਕਾ ਜਿੱਡਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਾਈਜ਼ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦਹੀਂ ਦੁਹੀਂ ਮੰਗਾ ਲਓ, ਇਹ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਾਓ। सो जितना डेटा का साइज है हम बेचारे से बड़े काम करवा रहे हैं, मतलब डेटा पे बड़े काम ले रहे हैं। So that is why we need to know कि डेटा कितना कॉम्प्लेक्स है और कितना कॉम्प्लेक्स न्यूरल नेटवर्क बनाना है। ठीक है, मिसाल के तौर पे नर्सरी के बच्चों को ये तो नहीं समझाया जाता कि अलजबरा क्या आता है, नहीं ना बताया जाता, वो जितने पानी में है उनको उतना बढ़ाया जाता है। तो आप यहाँ पे जिन की मिसाल अपने माइंड में रखिएगा and then you can understand कि इतनी कॉम्प्लेक्सिटी से क्या हुआ है, सारे का सारा बेड़ा गर्क हो गया यहाँ पे। ठीक है, ऑन द अदर साइड आपकी एक्यूरेसी जो है वैलिडेशन की पॉइंट फाइव फोर हो गई है, एक्यूरेसी बड़ी है लेकिन फ्लक्चुएट करके बढ़ी है, राइट। अच्छा, ये तो छोटे डेटा सेट पे हमने काम किया है। अब मैं आपको एक बात बताऊं, <clears throat> डेटा सेट बड़ा भी होगा ना, you will use the same kind of techniques. अब आपने क्या काम क्या करना है, मैं यहाँ पे इसको दोबारा से केस स्टडी के नाम से इसको कमिट कर देता हूँ, सारी की सारी चीज आपके पास चली गई है। आपने क्या करना है, इस पे डिफरेंट किस्म के मॉडल्स जो आप पहले रन करते हैं ना, एक्सजी बूस्ट हो गया, रैंडम फॉरेस्ट हो गया, या नाइव बेस हो गया, या अदर किस्म के एल्गोरिथम्स, वो आपने रन करने हैं। एंड then एक काम आपने और करना है जो यहाँ पे बड़ा कारसाज साबित होने वाला है, that is you have to Go to another competition. कौन सा कंपटीशन है उसकी बात हम करते हैं। यहाँ पे अगर मैं दोबारा से कंपटीशंस पे जाऊं, कंपटीशन का नाम है जो मैंने कल भी बताया था, यहाँ पे बैंक चर्न का डेटा सेट होगा, बैंक चर्न क्लासिफिकेशन डेटा। इस पे मैंने पार्टिसिपेट कर रहा हूँ, इस वजह से ये मेरे पास ऊपर आता है। तो इसका मैं लिंक आपको दे देता हूँ। आपने क्या करना है, इस डेटा सेट के ऊपर, इस डेटा सेट के ऊपर आपने काम करना है। सेम बाइनरी क्लासिफिकेशन का ही डेटा है, ये भी बाइनरी क्लासिफिकेशन का, वो भी बाइनरी का। मैंने आपको छोटे डेटा सेट पे काम करना सिखाया अभी, ठीक है। अभी हमने जिस पे हमने गुफ्तगू की उसका डेटा सेट छोटा था, मसले मसाइल आ रहे थे। आपने क्या करना है, ये वाला डेटा सेट उठाना है जिसकी रोज कितनी है, एक सौ पैंसठ हजार, एक लाख पैंसठ हजार वर्सेस आठ सौ निन्यानवे, आठ सौ कितनी थी, एट नाइनटी, तो एट नाइनटी वन सॉरी। सो एक सौ पैंसठ हजार वर्सेस एट नाइनटी वन, कितना बड़ा फर्क है जी। इसका मतलब है बाइनरी क्लासिफिकेशन के डेटा पे जब आप काम करेंगे, स्पेशली बिग डेटा पे, then you will need neural network. तो आप क्या करेंगे, आप न्यूरल नेटवर्क प्लस कोई भी बूस्टिंग या बैगिंग का एल्गोरिथम, ये तीन चार चीजें आपने लगानी है और बाइनरी क्लासिफिकेशन करके देखनी है कि how it can work based on the data set. आपने फिर कंपेयर करना है न्यूरल नेटवर्क को वर्सेस अदर मॉडल्स, ठीक है। और बेस्ट मॉडल को आपने सेलेक्ट करके यहाँ पे सबमिशन की फाइल अपलोड कर देनी है। डेटा कहाँ से लेना है, सेम वही चीज, इनके भी तीन फाइलें हैं, test, train and sample submission, ठीक है। And you have to submit this file before first of February, और इनकी लास्ट डेट इकतीस जनवरी है, ठीक है, इकतीस जनवरी इनकी लास्ट डेट है। तो आप क्या करें, इसको as soon as possible complete करें, पच्चीस तारीख तक उसको सबमिट करवाएं, फिर उसमें चेंजेस करते रहें, फिर सबमिट करवाएं, फिर चेंजेस करते रहें, फिर सबमिट करवाएं। अगर आपको नहीं समझ लग रही, you can go to code और यहाँ पे लोगों का किया हुआ काम देख सकते हैं, ठीक है। लीडर बोर्ड पे भी जा सकते हैं। अभी तक का जो मैक्सिमम एक्यूरेसी स्कोर है that is point eight nine eight eight six, maximum accuracy score जो है, ठीक है। और ये स्कोर बेसिकली सिर्फ एक्यूरेसी का नहीं होता, precision, recall, F one score, बाकी मैट्रिक्स को मिला के होता है, सही है। So they have their own criteria. आपकी लीडर बोर्ड की जो होती है और <coughs> चीजें होती हैं वो आपके सामने आती हैं। Okay, this leader board is calculated approximately twenty percent of the test data. The final results will be based on the other eighty percent, so the final standings may be different, ठीक है। सो ये जो है ये फाइनल नहीं है रिजल्ट्स, फाइनल रिजल्ट्स आने, so it could be a point के आप इसको विन कर लें। रूल्स यहाँ पे लिखे हैं इस कंपटीशन के, टीम्स आपने बनानी है, you can make your teams, यहाँ पे टीम मेंबर आप ऐड करके टीम्स भी बना सकते हैं, and then you can work collectively. Submission यहाँ पे आपने करवानी होती है, and then you can see all your submissions here, यहाँ से सबमिट करवा के। सो ये दो कंपटीशंस हैं, दोनों पे बाइनरी क्लासिफिकेशन का काम होना है।
आप कोई भी डेटा सेट उठाएं जो दोनों में से है, उस पर प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस करने के बाद फाइलें बना के प्रॉपर अपलोड करें। वहां पे दूध का दूध पानी का पानी में हो जाना है कि आपको कितना आता है बाइनरी क्लासिफिकेशन को डील करना। लीडर बोर्ड आपके सामने है, आपको समझ आ जानी कि मेरी एक्यूरेसी कितनी है या मेरे मैट्रिक्स कितने काम कर रहे हैं। सो, एक तो ये चीज़ हो जाएगी, दूसरी ये चीज़ अगर आपकी नोटबुक बहुत अच्छी होगी तो लोग उसको फॉलो भी करेंगे। ठीक है जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर ले, मैं भूल ही गया था कहना।